Hello everybody, welcome और welcome back to my channel Ritu's Notes. तो आज जो टॉपिक हम हमारे वीडियो में देखने वाले हैं वो है डिक्लाइनिंग रिप्लाई टू इनविटेशन। इससे पहले मैंने ये दो वीडियो बना रखी है, एक की invitation लेटर कैसे लिखा जाता है और दूसरा कि हम एक्सेप्ट कैसे करेंगे invitation लेटर को, वो एक्सेप्टिंग रिप्लाई है। मैंने मैंने पहले वीडियो में भी बताया था कि दो रिप्लाई होती है invitation लेटर की, पहली कि मैं एक्सेप्ट करता हूँ कि मैं आऊँगा या आऊँगी, और दूसरा कि मैं डिक्लाइन करता हूँ कि मैं किसी मजबूरी की वजह से नहीं आ सकता। तो ये डिक्लाइनिंग रिप्लाई है उस invitation लेटर का। अगर आपने वो दोनों वीडियो मेरी नहीं देखी है तो मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे, दे दूँगी, आप जाकर देख सकते हो। तो चलिए बिना देर किए इस वीडियो को शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो प्लीज़ कर लें, बेल आइकन को हिट कर लें ताकि मैं जब भी ऐसे वीडियोस डालूँ तो आप तक पहुँच जाए। और आपको किसी भी तरह की प्रॉब्लम हो इंग्लिश को किसी भी टॉपिक को लेके तो आप प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में बताएँ, मैं आपको ज़रूर उस वीडियो अवेलेबल करवाऊंगी। तो चलिए शुरू करते हैं बिना देर किए डिक्लाइनिंग रिप्लाई टू इनविटेशन। तो क्वेश्चन एग्जाम्स में कुछ ऐसे आते हैं कि write a declining reply to letter to your friend to come in his birthday party. तो इसका मतलब है कि आपको आपके फ्रेंड के तरफ से एक invitation लेटर रिसीव हुआ है और आप उस अपनी किसी मजबूरी की वजह से नहीं जा सकते हो, तो उस पर आप ये एक लेटर लिखो। तो चलिए देखते हैं इस लेटर का फॉर्मेट क्या होगा। तो सबसे पहले हम हमारा एड्रेस लिखेंगे जो भी होगा। तो आप अगर दिया हुआ होगा क्वेश्चन में आपके लिए एड्रेस तो आप वो लिख लें, और अगर नहीं दिया होगा तो आप अपने मन से कुछ भी सपोज कर सकते हैं। तो मैं यहाँ मान लेती हूँ house number 208 Ishani apartments Delhi. फिर हम एक लाइन का गैप छोड़ेंगे और लिखेंगे यहाँ का डेट, जो भी करंट डेट होगा आपका वो, और फिर एक लाइन का गैप छोड़ेंगे और हम लिखेंगे यहाँ पर माय डियर फ्रेंड, और ऐसे एक कॉमा देंगे और एक लाइन का फिर से गैप छोड़ेंगे और फिर हम लिखेंगे I wish you you are all in good health. I was overwhelmed by the invitation sent to attend your birthday party.
I wanted to meet you from a long long time, but comma unfortunately with a heavy heart I decline your invitation. I am not in a position to attend your birthday occasion since my father is ill and bedridden. Bedridden का मतलब है, ऐसे मैं मीनिंग बाद में समझाऊंगी, पर बेडरिडन का मतलब है कि टोटल वो बेड रेस्ट में है। इसके बाद हम फुल स्टॉप देंगे और लिखेंगे I am sure you will forgive me. My father having high fever, he is undergoing some tests to know the cause. Know the cause. उसके बाद हम पैराग्राफ चेंज करेंगे तो एक लाइन का गैप देंगे और उसके बाद हम यहाँ से लिखेंगे in such a situation I am afraid I will not be able to attend your birthday occasion. उसके बाद हम लिखेंगे I am sure you will understand my situation and forgive me and forgive me for declining your invitation.
Wish you good luck. और उसके बाद लास्टली हम लिखेंगे योर लविंग फ्रेंड रितु। अगर नाम दिया हो आपके लिए क्वेश्चन में तो आप वही लिखेंगे, और अगर नहीं दिया हो तो आप खुद का नाम लिख सकते हैं, कुछ भी सपोज करके। तो एक बार आप फिर से फॉर्मेट देख लीजिए और मैं आपको इसका मीनिंग भी समझा देती हूँ। तो पहले हमें लिखना है हमारा एड्रेस, एक लाइन का गैप छोड़नी है, फिर आप आज की डेट, फिर एक लाइन की गैप छोड़नी है, लिखना है my dear friend, मेरे प्यारे मित्र, और फिर से एक लाइन की गैप छोड़नी है और हमें लिखनी है I wish you are all in good health. मैं ये कामना करती हूँ कि तुम सही होगे, मतलब हेल्थ वाइज सही होगे, फिट होगे, एकदम हेल्दी होगे। I was overwhelmed by the invitation sent to attend your birthday party, और मुझे बहुत ही ज़्यादा खुशी हुई अंदर से कि ये सोच कर कि तुमने मुझे invitation लेटर भेजा। I wanted to meet you from a long time, और मैं बहुत ही लंबे समय से तुमसे मिलना चाह रही थी, but unfortunately with a heavy heart, लेकिन बहुत ही अफसोस के साथ और दिल पे पत्थर रखने के बाद मुझे ये कहना पड़ रहा है आई डिक्लाइन योर इनविटेशन, कि मैं नहीं आ सकती हूँ। I am not in a position to attend your birthday occasion, और मैं उस हालत में नहीं हूँ कि मैं तुम्हारे बर्थडे ओकेजन में प्रेजेंट हो पाऊँ। Since my father is ill and bedridden, क्योंकि मेरे पापा बीमार हैं और वो बेड रेस्ट में हैं। I am sure you will forgive me, और मैं जानती हूँ कि तुम मुझे इसके लिए माफ़ कर दोगे। My my father having high fever, और मेरे पापा को बहुत ही तेज़ बुखार है। He is undergoing some test to know the cause, और उनके कुछ टेस्ट अभी चल रहे हैं ये जानने के लिए कि उनको इतना हाई फीवर क्यों है। इन सच ए सिचुएशन, और इस सिचुएशन की वजह से I am afraid I will not be able to attend your birthday occasion, और मुझे डर है इस सिचुएशन की वजह से कि मैं तुम्हारे बर्थडे पे प्रेजेंट नहीं हो पाऊंगी। I am sure you will understand my situation, मैं श्योर हूँ कि तुम मेरे सिचुएशन को समझोगे। And forgive me for declining your invitation, और मुझे माफ़ कर दोगे कि मैं तुम्हारे बर्थडे ओकेजन पे नहीं आ पाऊंगी। विश यू गुड लक, मैं तुम्हें शुभकामनाएं देती हूँ। फिर लिखना है योर लविंग फ्रेंड, तुम्हारे प्यारी फ्रेंड रितु। तो ये थी हमारी आज की वीडियो। अगर आपको मेरी वीडियो हेल्पफुल लगी हो और आपके सिलेबस की हो, थोड़ी सी भी आपकी हेल्प हुई हो, तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि ऐसी ही वीडियोस आपको मैं देती जाऊं। और इस वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और ज़रूर ज़रूर बताएं अगर आपको किसी भी टॉपिक पे वीडियो चाहिए तो मैं आपको ज़रूर बना कर दूँगी। Till then thank you so much.